टीमसी ने एक फोटो शेर की है, सोशल मीडिया पर ये तस्वीर शेर की है, जिसमें टीमसी आरोप लगा रही है, बीजेपी पर, कि इवियम पर बीजेपी का टैग लगा हुआ है, सोशल मीडिया पर ये तस्वीर है, आपको तस्वीर भी दिखा रहे हैं, जो आप लाल गेरे कर लगा हुआ है कि तस्वीर कितनी सची है अब यह तस्वीर कितनी सची है उने जी नहीं कि पता कि क्या सही है तो इसलिए जी नियुज एग्जमेदार चैनल है यह तस्वीर शेयं की गई है अब हो सकता है कि शोप्राइं अर्दों का AI भी कुछ बूरना सुरू कर देखिए यह EVM जो है वो बहुत बेचारगी की स्थिती में लोगतंतर में है आप याद करिए कि जब कॉंग्रेस पार्टी का सत्ता था तब भारती जनता पार्टी के लोग ने किताब लिख दी थी EVM क को लेकर अब यह इस्तिती पलट गई तो मुझे लगता है कि हमारा जो एलेक्षन का administration है एलेक्षन सिस्टम है वो बहुत रोबस्ट है और लेकिन वोटिंग परसंटेज को लेकर है लेकर मेरा मानना है कि यह सुप्रीम कोर्ट ने भी कल पूरा मसला सुना एक प्रेस कॉंफरेंस चुनाव आयोग को तत्काल करना चाहिए और अपनी इस्तिती साफ करनी चाहिए लेकिन जो प्रकरिया का दिक्कत है उसमें वोट सील होने के बाद बढ़ा देना और वो भी इतनी बड़ी संख्या में यह लगभागा संपर है जब कोट कह चुका है कि चुनाव चल रहे हैं ऐसी स्थिती में हम चुनाव आयोग पर बेवज़ा प्रेशर नहीं क्रियेट करना चाहिए उसका कोई मतलब नहीं है देखे है क्या प्रतियूश ची मुझे लगता है कि निश्चित तोर पे लोक तंत्र में यह सवाल उठाएगी विपक्षी दल यह कहेगा यह उनका हक है और विजेपी भी जब विपक्ष में होती है जहां पर वो उठाती है तो वो बढ़ा कई बार बहुत दूर से आने में यह सब दिक्कते होती है और वोट देखे जो बढ़ने वाली बात है अभी इसका कोई लॉजिक समझ में नहीं आ रहा मैं फिर कह रहा हूँ जब लाल कश्रडवानी ने इस प्यारोप लगाया था तब भी कोई साबित नहीं कर पाया तो वो अलग बात है कि तब कुरेशी साहिब उसका बचाव करेते है आज कुरेशी साहिब भी उसके खिलाब कड़े हुए लेकिन कोई भी साबित नहीं कर पाड़ा है वो सौरब भरत द्वाज के फरजी मसीन लेकर जरूर बिजार समझ में दोना लगाया था सभी दलों को आमन सेथ किया था आई और बताईए कि इसको कैसे चलिक किया जाता है जार्चा लगाता है